हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome back to the channel perfume Guru. आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर बात करेंगे और एक ही बहुत ही अच्छे बजट परफ्यूम का रिव्यू करेंगे। मिडिल ईस्ट में अब बहुत सारी परफ्यूम की ऐसी कंपनीज आ गई हैं पिछले आठ नौ सालों में, जिन्होंने महंगे महंगे परफ्यूम्स की, यानी कि डिज़ाइनर ब्रांड्स के हों या फिर नीश ब्रांड्स के, जो डिज़ाइनर ब्रांड्स की कैटेगरी से एक ऊपर है, उनके हूबहू क्लोन्स निकाल रखे हैं, या कह लीजिए कि नियरली आइडेंटिकल कॉपीज़ या क्लोन्स मार्केट में निकाल रखे हैं। और उसकी वजह से एक इन्होंने भी अपना एक नीश सा सेगमेंट बना लिया है, परफ्यूम की मार्केट में एक बहुत बड़ा शेयर बना लिया है, क्योंकि इंटरनेट के माध्यम से मुझे लगता है कि पूरी दुनिया में इंफॉर्मेशन अब बहुत जल्दी लोगों तक पहुंच जाती है। और यही कारण है कि इस तरीके के जो ब्रांड्स महंगे एक्सपीरियंसेस को कम दामों पर लोगों को दे रहे हैं, वो बहुत जल्दी पॉपुलर हो जाते हैं, बहुत जल्दी मार्केट पकड़ लेते हैं। जो परफ्यूम्स का ट्रेड है, जो इस कमोडिटी का ट्रेड है, वो भी काफ़ी आसान हो जाता है। तो मिडिल ईस्ट वालों ने इसे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी के तौर पर आज के ज़माने में इस्तेमाल किया है and they have successfully created a wonderful segment for themselves. तो वहाँ पर ब्रांड्स लाइक अरमाफ, लताफ़ा, रसासी वगैरह बहुत ज़्यादा कॉमनली नोन है। लताफ़ा परफ्यूम मार्केट में काफ़ी दिनों से है दोस्तों, उनके परफ्यूम्स काफ़ी सस्ते थे as compare to other clone brands, और आज भी काफ़ी सस्ते हैं और क्वालिटी दिन पर दिन इम्प्रूव ही होती गई है। लेकिन ये हुआ क्यों दोस्तों? दोस्तों ऐसा हुआ है कि परफ्यूम्स के दाम जैसा हमने देखा है, और बस नीश परफ्यूम्स की बात छोड़ दीजिए, महंगे परफ्यूम्स की बात छोड़ दीजिए, यानी कि स्पेशलाइज्ड परफ्यूम्स की बात छोड़ दीजिए, डिज़ाइनर परफ्यूम्स जो कल तक 2000-3000 रुपए के भी मिल जाते थे, जो कॉमन डिज़ाइनर परफ्यूम्स हैं, वो आज के डेट में 5000 से कम में आपको कहीं नहीं मिल रहे। कहीं मिल रहे हैं तो वो किसी किसी ऑनलाइन डिस्काउंटर्स के पास आपको मिलेंगे, और वो एक थोड़ा सा रिस्की डील भी हो जाती है। बहुत बार देखा होगा आपने, कमेंट सेक्शन में ही देखा होगा कितने लोग फंस जाते हैं सस्ते के चक्कर में। जो बेसिक परफ्यूम्स हैं, basic aquatic floral perfumes, basic generic designer summer fragrances जो हम मॉल्स में आमतौर पर देखा करते थे, even top top tier cities में नहीं बल्कि टीयर टू सिटीज़ में भी जो बेसिक मॉल्स होते हैं अपने लाइफस्टाइल वगैरह, वहाँ पर ये सारे आपको मिल जाते थे। आज के डेट में वो सारे रिटेल प्राइसेस मुझे लगता है ऑलमोस्ट 15% टू 50% हाइक पर चीज़ें बेची जा रही हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो पुराने परफ्यूम यूज़र्स भी हैं वो भी डिस्करेज हो रहे हैं, और क्लोन्स के आ जाने की वजह से जो एक नया मार्केट डेवलप हुआ है, कुछ ऐसे लोग जो परफ्यूम्स अच्छे इस्तेमाल करना चाहते हैं लेकिन बजट बहुत ज़्यादा नहीं है, तो उनका और इन दोनों जो सेगमेंट्स हैं इन दोनों का अब ओवरलैप में देख रहा हूँ, क्योंकि बहुत लोग जो है डिज़ाइनर और नीश ब्रांड्स पर अब पैसा नहीं खर्चा करना चाहते, क्योंकि जिस तरीके से रेट परफ्यूम्स वगैरह के बढ़ रहे हैं, and this is not just India, ये पूरा एक ग्लोबल अफेयर है दोस्तों। आज के डेट में क्लोन्स इसीलिए वेस्टर्न मार्केट में भी उसी तरीके से बिक रहे हैं। मुझे लगता है कि वेस्टर्न मार्केट में इनकी रीच इवन ज़्यादा है as compare to Indian markets और कह लीजिए इंडियन सब कॉन्टिनेंट इन टोटल। तो वहाँ पर लताफा का एक परफ्यूम है जो नया तो नहीं है, ये फ़ख्र सीरीज़ का परफ्यूम है। और फ़ख्र सीरीज़ जो है यानी कि नाज या गर्व हम जो कहते हैं, प्राइड, बेसिकली लताफा का प्राइड सीरीज़ है और इसमें आई थिंक तीन चार अलग अलग तरीके के परफ्यूम्स हैं। ये है lattafa fakhar black, आप देख सकते हैं बॉटल प्रेजेंटेशन। 2000 से भी कम दाम पर ये अवेलेबल है इंडिया में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा बिल, मैंने कुछ 2300 रुपये इसके पे किए थे और अभी ये 1700 का जिस वेबसाइट से मैंने लिया था उस वेबसाइट पर मिल रहा है। यहाँ पर लिखा है 18% IGST। तो सब कुछ मिलाकर 2000 के अंदर आपको ये परफ्यूम मिल रहा है या 2000 के आसपास मिल रहा है। बॉटल प्रेजेंटेशन बहुत ही ज़बरदस्त है, पैकेजिंग बहुत ही डिसेंट मैं कहूँगा। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर पहली बार कोई परफ्यूम ख़रीद रहा है और वो डिज़ाइनर मार्केट से ऊब गया है या उस रीच से डरता है कि मैं इतने परफ्यूम्स नहीं ख़रीद सकता हूँ और एक परफ्यूम ख़रीदना भी उसके लिए मुश्किल है, एक डिज़ाइनर परफ्यूम दस पंद्रह हज़ार रुपये का, तो आप इमेजिन कर लीजिए कि वो पाँच छः परफ्यूम्स कैसे ख़रीदेगा। स्पेशली हमारे मौसम में जहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पर तो लोगों को परफ्यूम्स चाहिए। तो लताफ़ा वहाँ पर आप अगर दो हज़ार रुपये में ख़रीद रहे हैं या कोई भी इस तरीके का ब्रांड खरीद रहे हैं तो आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हो जाते हैं। अब रही बात कि परफ्यूम इतना पॉपुलर क्यों है। दोस्तों एक परफ्यूम है ईव सेंट लॉरेंट का जिसका नाम है वाई। सबसे पहले मैंने उसकी EDT का रिव्यू किया था और मैं बिल्कुल ही अनइम्प्रेस था उस परफ्यूम से। मुझे लगा था बहुत ही ज़्यादा ओवर प्राइस्ड वो परफ्यूम था। फिर उसका EDP version आया, वो मार्केट में थोड़ा ज़्यादा पॉपुलर हुआ। कुछ खास यूनिक कॉम्पोजिशन नहीं है, कोई बहुत ज़बरदस्त इनोवेटिव कॉन्सेप्ट नहीं है उस परफ्यूम के पीछे भी। YSL Y का ये जो परफ्यूम है EDP, इसमें सबसे जो कॉमन चीज़ें आपको पॉपुलर परफ्यूम में मिलती हैं, जैसे कि जो फ्रूटीनेस है, आप पाको रबान के इनविक्टस सीरीज से उठा लीजिए। बहुत लोग उसे रसासी हवस वगैरह से भी कंपेयर करते हैं जिन्होंने इनविक्टस नहीं खरीदा या फिर इनविक्टस खरीदा नहीं चाहते हैं, तो वो चीज़ आपको वहाँ पर मिलेगी। ब्लो डे शनल के अंदर जो एम्बरी स्पाइसीनेस है वो उस फ्रेग्रेंस में आपको मिल जाता है इस तरीके के फ्रेग्रेंसेस में। और कह लीजिए कि एक जनरल जो अक्वाटिक जेनेरिक रेज आजकल चला हुआ है, दियोर सवाश, वर्साचे डिलन ब्लू, इस तरीके के फ्रेग्रेंसेस में, तो ये उस प्रकार का अक्वाटिक फ्रेग्रेंस है, उस प्रकार का एक फ्रेश फ्रेग्रेंस है जो बहुत ज़्यादा डीएनए जिसका मार्केट में पॉपुलर है। So it is not something unique. But हाँ, जब हम एक डिज़ाइनर परफ्यूम की बात करते हैं तो वहाँ पर जो कॉम्पोजिशन होती है, यानी कि जो अलग-अलग क्वालिटी होती है नोट्स की और जिस तरीके से उनको बिठाया जाता है, बेसिकली जो ब्लेंडिंग होती है, not just the quality of the individual notes, but जो ब्लेंडिंग होती है बड़ी स्मूथ होती है। यानी कि watching a film in 4K और watching a film on 480p, ये डिफरेंस है दोस्तों। ये, ये 480p है, लेकिन ये 480p जितना भी ख़राब नहीं है, इंफीरियर नहीं है। मैं कहूँगा कि this is almost 720p as compare to YSL Y's 4K experience. बस यही डिफरेंस है, अदरवाइज फ्रेगरेंसेस दोनों बहुत ही ज़्यादा सिमिलर हैं। और जिनको ऐसे फ्रेगरेंसेस पसंद हैं, sharp, powerful, sweet, ambery, spicy, वो चाहते हैं कि उनकी फ्रेगरेंस जो है एक स्टेटमेंट बनकर निकले, बस ये नहीं कि बस उनको खुद को पसंद आए, बाकी लोगों को भी उनके आसपास पसंद आए, तो ये फ्रेगरेंस वैसे लोग बहुत एंजॉय करेंगे। अब रही एज ग्रुप की बात दोस्तों, एज ग्रुप जो है डेफिनेटली 30 से नीचे का होना चाहिए इस फ्रेगरेंस को एंजॉय करने के लिए। हालांकि यहाँ कोई लिमिटेशंस नहीं है, बट मैं एक जनरल स्टेटमेंट बता रहा हूँ कि जो अपनी यंग क्राउड है उसको ये फ्रेगरेंस बहुत पसंद आएगा, बिकॉज ये जो स्वीट, थोड़ा सा सिनेमनी, स्पाइसी, जो बबल गम, जो ऑलमोस्ट हबा बबा टाइप का जो एक एक्सपीरियंस देता है फ्रेगरेंस में, ये यंग लोगों को टारगेट किया जाता है। People who love to go out with their friends, clubbing और सोशल ओकेजन्स, कोई भी ऐसा सोशल ओकेजन जहाँ पर आप चाहते हैं कि एक अट्रैक्टिव मॉडर्न सेंट लगा कर जाएं, वहाँ पर ये सेंट बहुत अच्छा बैठता है। And the same goes for Paco Rabanne's Invictus, Rasasi Hawas and the others like YSL Y भी मैं कहूँगा उसी सेगमेंट का फ्रेगरेंस है। सो, ये फ्रेगरेंस जब ओपन करता है तो YSL Y की तरह इसमें स्मूथनेस नहीं मिलती है, वो सोफिस्टिकेशन नहीं मिलता है। डेफिनेटली थोड़ी सी चीप है ओपनिंग, वो थोड़ा सा स्पिरिट जो है नाक को चुभेगी आपको, तो उसको इग्नोर कर दीजिए। धीरे धीरे फ्रेगरेंस आपके कपड़ों पर सेटल होगा और बहुत लाउड और पावरफुल प्रोजेक्शन है फॉर द फर्स्ट आवर। उसके बाद ये फ्रेगरेंस सॉफ्ट हो जाता है, लेकिन इसकी लॉन्जेविटी मुझे लगता है ईजिली 40 डिग्री की गर्मी में भी 5 से 6 घंटे हैं। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगर आप एक एयर कंडीशन एनवायरनमेंट में हैं या फिर किसी कोल्डर वेदर में रहते हैं तो आप इससे definitely 8 to 10 hours performance निकाल सकते हैं। अब रही दोस्तों कॉम्प्लीमेंट्स की बात, ये फ्रेगरेंसेस जनरली बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं socially. So you will get a lot of compliments, you will get a lot of attention, because एक टिपिकल पॉपुलर डिज़ाइनर फ्रेगरेंस की तरह स्मेल कर सकता है। सो वहाँ पर कोई भी इशू आपको नहीं होना चाहिए। अब रही बात की दोस्तों ड्राई डाउन कैसा है इस फ्रेगरेंस का। ड्राई डाउन में ये फ्रेगरेंस थोड़ा सा मैं कहूँगा कि यू यूजुअली इस तरीके के जो फ्रेगरेंसेस होते हैं clones of popular designer scents, उनसे बेहतर है। वाइट मस्क, थोड़े से एब्स्ट्रैक्ट वुडी नोट्स मिल रहे हैं जिनका कोई एक अपनी पहचान नहीं, अपनी पर्सनालिटी नहीं है, but when they mix they they create a nice scent bubble around you.
थोड़ा सा हेडेक इंड्यूसिंग है, थोड़ा सा इसमें इरिटेंट फैक्टर है, स्पेशली जो वो इन्फोर्स करता है एम्ब्रॉक्सन एम्ब्रॉक्सन तरीके का एक जो सिंथेटिक एम्बर ग्रिस या एम्बर का नोट कह लीजिए, जो स्वीटनेस, थोड़ी सी खट्टी स्वीटनेस जो होती है दोस्तों ऐसे फ्रेग्रेंसेस में, थोड़ी सी मेटालिक प्रकार की, वो थोड़ी सी नाक को चुभती है। फॉर एग्जांपल ब्लू शनैल, उसमें भी ये एलिमेंट जो है वो स्किन पर सावर हो जाता है। खट्टे नींबू की जो खुशबू होती है उस तरीके का बहुत लोग उससे टर्न ऑफ होते हैं। वो सेम चीज़, वो सेम प्रॉब्लम यहाँ पर भी है। तो अगर आपको ऐसी चीज़ों का एक्सपीरियंस है तो आप इस फ्रेग्रेंस से दूर रहें। अगर इस तरीके के फ्रेग्रेंसेस आप एंजॉय करते हैं तो डेफिनेटली आप इस फ्रेग्रेंस को एंजॉय करेंगे। और मुझे लगता है कि कम दाम में, कम बजट में बहुत ही बढ़िया फ्रेग्रेंस लताफा ने निकाला है। Nothing original, nothing ground breaking, but एक सक्सेसफुल परफ्यूम डीएनए को इन्होंने क्लोन किया है। मुझे लगता है almost to the tune of 80 to 85%। Yes, it is a bit raw, it is a bit synthetic to the nose, but YSL Y भी अपने आप में कोई बहुत बड़ा जो है एक शानदार फ्रेग्रेंस नहीं है, बट डेफिनेटली उसके नोट्स थोड़े बेहतर हैं, उसकी जो कॉम्पोजिशन है, जो ब्लेंडिंग है, डेफिनेटली एक हाई लेवल की। And yes, kudos for being original. However वो जो डीएनए है पूरा, यानी कि वो जिस ब्रैकेट में फिट करता है, वो नया बिल्कुल भी नहीं है परफ्यूम इंडस्ट्री के लिए। तो दोस्तों ये था मेरा टेक। यंग लोगों के लिए एक ज़बरदस्त बजट फ्रेग्रेंस 2000 के नीचे मुझे नहीं लगता है कि इससे अच्छा और अट्रैक्टिव फ्रेग्रेंस आप लगा सकते हैं। अब रहे सबसे सस्ता ऑल्टरनेटिव टू दिस, ऑल्टरनेटिव मैं नहीं कहूँगा, लेकिन अगर इस सेम सेगमेंट की बात करें तो वापस से वाइल्ड स्टोन पे आ जाते हैं, क्योंकि वो एक चीप कह सकते हैं कि स्केल बन गया है जिस पर हम ऐसे फ्रेग्रेंसेस को इवैल्यूएट कर सकते हैं। वाइल्ड स्टोन का जो एज फ्रेग्रेंस है दोस्तों, वो भी थोड़ा सा सिंथेटिक लगता है, वो भी fruity, cinnamony, spicy, ambery, aquatic प्रकार का फ्रेग्रेंस है। तो उस तरीके का दोस्तों ये फ्रेग्रेंस है। अगर आपको वो फ्रेग्रेंस अच्छा लगा और उससे ज़्यादा बेहतर एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली इस फ्रेग्रेंस को ट्राई कीजिए। लेकिन अगर वो फ्रेग्रेंस आपको कतई अच्छा नहीं लगता है तो प्लीज़ इस फ्रेग्रेंस से आप दूर रहें। This was my review of Lattafa's Fakhar Black, और मुझे लगता है कि काफ़ी डिसेंट फ्रेग्रेंस है और जो अपने बजट सीकर्स हैं उनके लिए एक धमाकेदार ऑप्शन है। इस लेवल पर इस तरीके का एक्सपीरियंस आजकल बहुत नहीं मिलता। अब हो सकता है कि लताफा के भी प्राइसेस बढ़ जाएं, जैसा हमने देखा है ट्रेंड, तो वो आपके ऊपर है, आपकी कॉल है। मुझे लगता है 2000 के नीचे मैं इसके ऊपर एक रुपया भी नहीं देना चाहता हूँ। प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी मिल रही है। If Lattafa can manage to keep the fragrance price even less than 2500, that would be great. Otherwise उसके ऊपर फिर हम दूसरे ऑप्शंस एक्सप्लोर करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों एक और धमाकेदार रिव्यू के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, और हाँ, जुड़े रहिए इस चैनल से जिसका नाम है perfume guru.